ये राधानगर बीच में आपका श्री श्री शिवा मंदिर भी है, तीन सौ पचास किलोमीटर दूर, तो हम वहाँ जा रहे हैं। हम ट्रैकिंग करके जाएंगे और क्या कहते हैं, श्री शिव शिव temple में हमें जाना ज़रूरी है, क्योंकि क्या है कि ऊपर वाले का जब तक साथ है तब तक सब कुछ है, नहीं तो कुछ भी नहीं है। तीन सौ पचास किलोमीटर तीन सौ पचास किलोमीटर ट्रैकिंग करके और क्या कहते हैं, दूरी है और हमें फटाफट जब तक जाना होगा ताकि हम टाइम से पहुंच पाएँ।
हाँ,
और देखिए कितना बढ़िया जगह है ये, full of full of trekking है और फुल ऑफ वो है location, so you can go there and you can explore.
पतला सा रास्ता है ना।
अब मैं आपको दिखाता हूँ एक नई लोकेशन। ये देखिए, this is Radhanagar beach. ये है राधानगर बीच, आप देखिए लोकेशन है। यहाँ पर तो गाइस हम निकल पड़े हैं अपने ट्रैकिंग में राधानगर बीच से। हम देखते हैं क्या करना है हमें, सारी चीज़ें हम देखेंगे। और हमें temple नहीं मिल रहा अब गाइस, शायद कोई ओल्ड temple है, ढूंढना पड़ेगा। के बाद लगभग आधा किलोमीटर जाने के बाद मैंने फाइंड किया है शिव जी का मंदिर, जो कि मुझे बहुत पसंद है। और आप देख रहे हो हम आगे आए हैं। मैं इवन रिकॉर्डिंग करने के लिए वापस आया हूँ, ये दिखाने के लिए कि किस जगह से मैं आया हूँ, कैसा लोकेशन है। आप देखिए यहाँ, देखिए कितना सुनसान हो रहा है। यहाँ पर मैं और वाइफ और एक डॉगी भी आ गया, देखो पीछे पीछे से। ये हमारी मैडम है, देखो हमारे साथ। आओ हम मंदिर को जाएंगे, देखेंगे what we look first. जो मैं देख रहा हूँ वो मैं आपको दिखा रहा हूँ।
ये है शिवा मंदिर, Shiv जी का मंदिर है।
मेरे दोस्तों, this is Shiv ji का मंदिर, और शिव जी का मंदिर दिखाना बहुत ज़रूरी है आप लोगों को। यह है शिव जी का मंदिर।
जय bholenath शंकर। शिव मंदिर है यहाँ छोटा सा, और यहाँ थोड़ा एक बहुत ऐसा एरिया है जो बहुत कम लोग देख पाते हैं इस Andaman निकोबार में। और उसके बाद नेक्स्ट हमारा मंदिर है वो है राधा कृष्ण मंदिर। आपको नहीं दिख रहा होगा, यह है राधा कृष्ण मंदिर। राधा कृष्ण मंदिर में हम जा रहे हैं आगे को। यहाँ बहुत ट्रैकिंग करनी पड़ रही है हमें। ये Andaman की हमारी स्पेशल ट्रैकिंग है। ये सारी ट्रैकिंग करने के बाद यहाँ बहुत सारे जानवरों की भी आवाज़ आ रही है और बहुत बढ़िया लग रहा है, फर्स्ट क्लास। बहुत पुराने पुराने पेड़ हैं यहाँ पर, बहुत बड़ा पुराना पेड़ है, देखिए, बहुत पुराना और बहुत पुराने पुराने मंदिर हैं यहाँ। बहुत प्यारा इलाका है, बहुत प्यारा। ये जस्ट राधानगर बीच के ही पास है, ज़्यादा दूर नहीं है, ये राधानगर बीच के पास है।